Hello and welcome to my channel Connect with Math Dear viewers, please like, comment, share and subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon so that you will get the notifications of my new videos दोस्तों आज की इस वीडियो में हम क्लास 12 का पहला चैप्टर रिलेशन पढ़ेंगे क्लास 11 में भी हमने रिलेशन का जनल इंट्रोटक्शन देखा है तो यह जो क्लास 12 है इसमें टाइप्स आफ रिलेशन आपके सल्वस में है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और रिलेशन पढ़ते हैं देखे रिलेशन के लिए पहले आपको कार्टीजन प्रोड़क्ट आफ सेट्स को जानना होगा कार्टीजन प्रोड़क्ट आफ शुक्स करते हैं कर्टीजन प्रोड़क्ट आफ सेट्स जो होता है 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 सेट ऑफ और अर्डर रहर होता है क्या मतलब आए कि सब्सक्राइब अगर कोई सेटी वान जिसमें टू थ्री एलिमेंट्स है और कोई दूसरा सेट भी है उसमें ए एंड बी दो एलिमेंट है ठीक है तो सेट अफ ओल ओडर्ड पेस इन दोनों का जो कार्टीजन प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा कि अव्यूं कि सेट होगा ऑ्ल ओर्डर्ड पेस मतलब कि फेस्ट वाला के एसे हो देन फjenigen आप फेस्ट वाला बिसे हो डैन कि उनट्रीकर की तो यह क्या प्रसट वाला जब ओर्डर्ड चै़ करो ऊते हैं कि वह आपका कार्टीजन प्रॉडक्ट होता है तो यह आपका कार्टीजन प्रॉडक्ट हुआ जिसमें जो पहला वाला है अलिमेंनट वो एक का होता है और दूसरा वाला वे का है तो यह Cartesian Product relation चल रहा लेकिन Cartesian product हम क्यों पाट रहा है क्यों की जो relation होता है क्या होता है Cartesian Product जो होता है उसी का subset होता है यह subset होता है और इसको इस तरीके से भी लिखा जैसकता है ए आर बी ए आर बी इसका मतलब यह हुआ रिलेशन कि ए रिलेशन स्रॉम सेट ए टू सेट बी यह हो गया तो इसका मतलब यह हो गया कि दीखे रिलेशन जब भी होगा तो दो सेट के बीची होगा तो उन दोनों सेट का जब हम कार्टिजन प्रड़क्ट निकालें और उसमें जो भी एलिमेंट्स आ रहे हैं ठीक है तो रिलेशन क्या होता उनका सबसेट होता है इसका मतलब यह हुआ कि ए और बी का जो सबसेट यह सारे इसके सबसेट्स है ठीक है तो इसका जो रिलेशन है वो इनहीं में से कोई सबसेट होगा वो उस पर डिपेंड करेगा कि वो रिलेशन कैसा है जैसा रिलेशन होगा जो कंडिशन होगी उस रिलेशन में आर बीक लिए उन में से वो element आ जाएगा वो ordered pair हो जाएगा वो उसका relation कहलाएगा ठीक है आगे question भी देखेंगे तो और clear होगा इसका मतलब यही था आप समझे कि जो relation होता है वो subset A cross B का होता है इसका मतलब यही हुआ कि कोई भी दो set है उनके बीच का जो relation होगा वो जो Cartesian product निकला उसका subset होगा कौन सा subset होगा वो relation पर डिपेंट करेगा चलिए अच्छा एक चीज़ और जाएगे कि अगर यह जो set A है इसमें M elements है ठीक है और यह जो set है B उसमें N elements है ठीक है तो total number of total number of relations relations from A to B जो होगा वो 2 to the power MN होगा ठीक है इस चीज़ को याद रखें कभी questions आ सकते हैं अगर इस case के लिए हम देखें तो इसमें A का जो element है यहनि M is equals to 3 है और B में कितने element है 2 है ठीक है तो इसमें total number of कितने relations हो सकते हैं possible relations 2 to the power MN है 3 into 2 to the power 6 relations possible है इसमें ठीक है अच्छा अगर यह relation है ठीक है तो relation है अगर यह तो inverse of a relation भी होता है यह relation का उल्टा inverse of a relation यह क्या होगा inverse of a relation ठीक है inverse of relation में क्या होगा एक relation है from A to B ठीक है तो अगर इसका inverse relation हमें पता करना होगा तो यह क्या हो जागा relation from B to A जागा inverse relation from B to A inverse मतलब उल्टा जैसा कि आप जानते हैं तो बहुत important नहीं है यह लेकिन जानिया आप अगर आप relation पढ़ रहे हैं तो इस चीज को भी जानी है अगर A B जो है सपोज यह आर रिलेशन को बिलॉंग कर रहा है तो जो बी होगा वो आर इंवर्स को यानि इंवर्स आफ रिलेशन को बिलॉंग करेंगा ठीक है अच्छा ज्यादा तर जो रिलेशन होंगे आपके सलबस में वह क्या होगा रिलेशन एटू बी नहीं होगा वह ज्यादा तर जो रिलेशन होगा वह क्या होगा एक के साथ ही होगा ठीक है यह का एक के साथ ही रिलेशन होगा इस टाइप के कोशन्स आएंगे और इसको बोल से पहले कि इंट्रोडक्शन सा हो गया में जो आपके सलबस में है जो इंपोर्टन्ट है वो टाइपस आफ रिलेशन से चलिए वह पढ़ते हैं इस पाइपस रिलेशन में जो पहला रिलेशन है वह होता है वाइड या उसी का एक और नाम है एम्सकर या उसी को हम नल भी कह सकते हैं नल रिलेशन ठीक है नम से ही लग रहा कि ऐसा दया कुए मैंकि आरिलेमन्ट हो इनकोह प्रियलेशन ही ना उन् WOW पिक है अम्सक्राणों तो ऐसा relation क्या होगा अगर कोई set है ए ठीक है कोई set ए है तो उसमें जो relation हो उसमें जो relation आये वो क्या empty हो यानि उसमें कुछ भी relation ना हो या जो relation की उन दोनों के बीच जो भी condition हो वो मैच नहीं करें और उसमें कोई भी element नहीं आए तो रिलेशन अगर आपका empty आ रहा है तो वह कैसा relation होगा नल relation होगा या empty relation होगा ठीक है और जैसा कि relation क्या होता है वह Cartesian product का subset होता तो इसलिए मैंने यह लिग दिया चलिए example से देखते हैं suppose एक set है इसमें element 1,2,3,4,5,5 elements है ठीक है अब एक relation दे दिया कि relation में AB जो है वह क्या है एक relation है AB जिसमें ऐसा है AB कि A-B is equal to 12 हो इस set में relation on set ऐसा है कि जो AB हो ठीक है उसमें से A-B करने पर 12 आए और यह AB क्या हो यह दोनों A से belong कर रहा हो ठीक है तो अगर आप यहां पर ध्यान दें कि इन में से कोई भी दो नमबर आप ले लें और उनको difference आप देखिए तो कभी भी 12 नहीं आएगा 5-1 सबसे जादा इसमें 5 सबसे कमबन है 5-1 4 हो रहा है 4-1 3 2-5-2 3 तो कोई भी relation ऐसा आपको नहीं मिलेगा क्योंकि A-B is not equal to 12 कभी 12 नहीं होगा वह ठीक है तो यह relation क्या हो जाएगा आपका कि एंप्टी रिलेशन हो जाएगा यानि इनके बीच कुछ कोई relation ही नहीं है एंप्टी और वार्ड रिलेशन हो जाएगा कि इसी था क्लियर हो गया होगा चलिए सेकेंड देखते यूनिवर्सल दूसरा होता है यूनिवर्सल रिलेशन यूनिवर्सल रिलेशन का मतलब यह हो गया कि कोई भी दो सेट में ऐसा रिलेशन जो उसके सारे सबसेट्स इंकलूड हो मतलब एसा relation जो हो जो उसका Cartesian product आ रहा है वो जो Cartesian product आ रहा है उसमें जितने भी sets हैं वो सारे ही उस relation को satisfy करें अगर तो वो universal relation हो जाएगा नाम सही लग रहा है यूनिवर्सल यानि रिलेशन हो वो पूरा कंबाइन रिलेशन हो ठीक है इस तरह से आप समझ सकते हैं कि कोई भी रिलेशन आगर एक दूसरे में नहीं पट रही तो वो तो क्या हो गया उनके बीच कोई relation नहीं होगा वो empty relation कहलाएगा और बहुत से लोग सेट लेता हूं कि सेट ए वन टू थ्री फोर फाइव ठीक है यह एक सेट है अब अगर यह जो एक रिलेशन है यूनिवर्सल के लिए एक रिलेशन देखिए एबी यह बिलॉंग कर रहा रहा आर को तो सच देट कैसा है ए माइनस भी मॉड आफ ए माइनस भी इस ग्रेडर द इसका मॉड ले रहा हूं एक यहां पर और बी की यहां पर फॉर्ट यह क्या है जो इसके तो ले ले रहा हूं और फाइव ले रहा हूं तो यह कि तो थी जीरो इसका मतलब यह ऐसा रिलेशन है जो इसके सारे सबसेट्स को क्या कर रहा है सैटिस्फाई कर रहा है ठीक है न तो यह रिलेशन जो है ऐसा नहीं है कि यह रिलेशन जो है वो इनमें जो जो भी एलिमेंट्स है और इन्होंने यह जो कंडिशन दे रखी है वो कोई भी एलिमेंट इस कंडिशन को कर रहेंगे तो ऐसा रिलेशन जो होगा आपका यूनिवर्सल रिलेशन कहलाएगा ठीक है कोई भी आप दो element उठाकर देख लिए यह इस condition को satisfy करेगा तो यानि यह relation जो है यह इस पूरे set के हर element के लिए क्या है यूनिवर्सल है ठीक चलिए आइडेंटिटी रिलेशन वह है आईडेंटिटी रिलेशन आइडेंटिटी रिलेशन तो इसने क्या होता है कि जो पहला element होगा वही दूसरा element भी होगा यानि सेम से मों अ nessa हो और वह जो बिलॉंग करेगा एक इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर कूई सेट है वन टू-3 ठीक है तो आपका रिलेशन कुछ इस तरह का होना चाहिए जैसे खत्यक्ति है आपके रिलेशन में अगर वन है तो 21 भी होगा टू है तो 22 भी होना हीए और ठीए तो 33 भी होना चाहिए तो यह आपका identify relation हो जागा वहीं पर एक relation अगर मैं ऐसा लिख दूह कि 2020 हो और एक दूसरा डिलेशन लिखों आर्टू 1122 और 13 तो देखा जाए कि आरवन जो है यह यह आइडेंटिटी रिलेशन होगा कि होगा छätte करते हैं तो oh identity relation के लिए वन का है तोперв रोकी तुह है तो同त है फिकर यह जो पैरिंग है वो सेम सेम की है लेकिन थी है तो इसका 33 क्या कर रहा है 33 जो है वह वन नहीं कर रहा है सहार को तो यह क्या होगा ॉप Ratio यह सारे है वन वन थू चुनार है वो क्या कर रहा है यह सी से यह यह होना चाहिए पहला और दूसरा एलिमंट उसना होता तो यह तो टाइप्स ऑफ रिलेशन हो गए इसके बाद और भी टाइप्स हैं चलिए उस पर चलते हैं तो जो अगले आपके जो रिलेशन के टाइप्स हैं वह हैं रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव रिलेशन्स शलीबस के पॉइंट अफ वियो से या ताइप अफ कोशं जो आपके बनते हैं जो बॉर्ड में आते हैं ठीक है उसके पॉइंट ऑफ वियों से जो रिइलेशन में आपको पढ़ना है वह यही पढ़ना है जो questions आएंगे वो सारे questions 80-90% questions इसी से आएंगे इनी relations से आएंगे reflexive, symmetric and transitive relation तो जो class 12 में relation रखा गया है वो इसी के लिए रखाई गया है ठीक है क्योंकि यही पढ़ाना है क्योंकि इसके पहले का आप बहुत सारी चीज़ है class 11 में भी पढ़ चुके हैं निया जो है जो नियू है प्लस 12 में रिलेशन का जो सलबस में वह आपको यही पढ़ना है तो इसको ध्यान से पढ़िएगा तीन तरह के रिलेशन से इंपॉर्टेंट है इसको ध्यान से देखिए पहला शुरु करते हैं पहले जो रिलेशन है वह है रिफ्लेक्शिव रिलेशन यह रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या होता है पॉइम दिखने है को रिफलेक्सिव रिलेशन के लिए कि कोई भी रिलेशन आर जो होगा रिफलेक्सिव होगा इफ क्या हो कि ए ए यह बिलॉंग करें आर को फॉर आल ए जो हो वो ए को बिलॉंग करें ठीक है क्या मतलब है इसका मतलब यह होगा कि कोई भी कषी कि element ए जोभी है है वह सट में सैंस्तों फीजाब होने के लिए जो भी एप eliement लें उसका सेमेलिमक जैसे आइडेंट्यों में होता था कि जो पहला element हो वह दूसरा element हो वह बिलॉग करना चाहिए उस gli default अगर कोई एक सेट है 123 का ठीक है अब इसमें मैं दो रिलेशन लिख रहा हूं पहला रिलेशन लिख रहा हूं 11 जिसमें एलिवेंट सा 1122 331321 ठीक और यह है आर्ट टू एक और रिलेशन लिख रहा हूं ताकि कॉंपेर कर सके हैं आप देखिए तो अगर आप ध्यान दें कि रिफ्लेक्सिव रिलेशन होने के लिए यह सेट में जितने भी एलिमेंट हैं ठीक है उनका जो भी पेर बनेगा वह सेम सेम का एक पर बनेगा यह वन है तो 1122 33 33 बाकी जो भी उससे हमें मतलब नहीं है यह आपका क्या हो गया रिफ रिफ्लेक्सिव हो गया ठीक है यही फर्क है रिफ्लेक्सिव और आइडेंटिटी में क्योंकि आप अभी सोच रहेंगो कि सेम नोटेशन तो मैंने आइडेंटिटी में भी लिखा है और वही मैं रिफ्लेक्सिव में भी लिख रहा हूं तो फर्क यह है यह आइडेंटिट तो 33 होने होना ज़रूरी है उसके बात और कोई सी भी पैर हों उससे मतलब नहीं है तो R1 जो है आपका reflexive हो गया R2 reflexive नहीं है क्योंकि 11 33 है तू-टू इसमें नहीं है इसमें क्या है तू-टू जो है वह बिलोंग नहीं कर रहा हो तो यह क्या हो जाएगा यह reflexive नहीं होगा क्लियर हो गया reflexive का concept कि जो भी elements चितने भी elements हो उसका कि है क्या हो उसका double double कि exist करें उसने यहांनी 1 1 1 है तो 112 what 2 2 2 3 बागी कुछ भी हो उस पर होने पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा हाँ आइडेंटिटी होने पर पड़ेगा इडेंटिटी के लिए सिर्फ और सिर्फ वही होने चाहिए ठीक पहला रिफ्लेक्सिव हो गया तो दूसरा है सिमेट्रिक सिमेट्रिक नाम से भी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है सिमेट्रिक मतलब क्या होता है स्क कि मिराइच टैप कहोता है सिमेट्रीं को रिलेशन आगर बंग कर रहा है तो सिमेट्रिक होने करना पड़ेगा और अगर ऐसा हो रहा है कि हैख удар them कि लाएगा उसा हो वह दोनों ही क्या होंगे एक को बिलॉंग करेंगे मतलब हम जो relation मैंने बताया ना शुरू के वीडियो में कि जो relation हम पढ़ रहा है वो क्या होगा वह सेट का जानी एंटू एका ही दायतर पढ़ेंगे अभी हम थीक है मतलब दो सेम सेट्स हैं उन्हीं के बीच हम relation पढ़ रहा है तो यह जो एबी है तो एबी सी अगर इसमें तो एबी सी इसमें है तो एबी जो है वह में कर रहा है तो सिमेट्रिक रिलेशन होने के लिए आगर करेगा इसको विए एक ग्जामपल से देख ले अच्छा इसको एक्जामपल से देखे कि सपोर्ट अगर ए है और इसमें वाइं टू त्री फूर इतने elements है ठीक है तो इसमें भी एक रिलेशन अगर मैं लिखों कि जिसमें हो वन त्री वन पूर थ्री वन 2,2 और 4,1 ठीक है और अब इसमें क्या है यह ONE 3 है ठीक है तो one three है ऑगर 3,1 तो ठीक है देखे 3 one है 1,3 3,1 14 का 4,1 यह भी है और 2,2 का तो टीटा करें इसको इथर करें एथर करें तो भी तो वही होगा तो यह आपका symmetric relation होगा ठीक है, अच्छां दूसरा relation अगर, वनवन है, टूटू हो गया, त्री-3 है, और ये जो-रिलेशन होगा, वो symmetric नहीं है, साफ साफ दिख़़ाय है, क्य然后 1-1 तो ठीक है, एक को satisfy कर रहा है, लेकिन वन 3 है, तो 3-1 कहा है, 3-1 होना चाहिए था, क्यूंकि 3-1 नहीं है, तो यह symmetric relation नहीं ठीक है अच्छा है इसको हम इस तरीके से भी लिखेंगे ए आरबी ठीक है जानी relation है प्रॉम ए टू बी element ए टू बी ठीक है इस तरीके से भी लिख सकते हैं इसको भी लिखें तो ऐसे भी इसको लिख सकते हैं जो relation हो गया symmetric reflexive symmetric अब बार यह transitive की ठीक है चलिए transitive पढ़ते है तो जो तीसरा relation है वह transitive relation इसके लिए क्या है कि अगर AB जो belong कर रहा है ठीक है एक pair AB वह relation को belong कर रहा है एंड बी ए बिलॉंग कर रहा है रिलेशन को तो कि AC भी बिलॉंग करेगा उस relation को यह condition अगर satisfy कर रही है तो ट्रांजिटिव रिलेशन होगा मतलब अगर एबी है वह रिलेशन को भी लाउंग कर रहा है और बीसी भी कर रहा है तो एबी और बीसी कर रहा है तो एसी भी करेगा ठीक है मतलब जैसे होता आ, कि तीन लाइन है अगर, और तीनो लाइन क्या है? एक दूसरे के पैरलल है. तो अगर L1, L2 एक L1 L2 पैरलल है, L1 के पैरलल L2 है, और L2 के पैरलल L3 अगर है, तो L3 और L1 भी तो पैरलल होगी, वही, सेम ये ट्रांजिटिव रिलेशन में के साथ भी यही है कि अगर यह इसके पैरलल है और यह इसके पैरलल होगी ठीक है इसको भी एक्जामपल देख लेते हैं अच्छा यह एबी सी जो होगा यह क्या करेगा यह तीनों जो होगा सेटें में होगा या इसको बिलांग करेगा इसका एक थो समझते हैं यह भी एक एक डाली था लेकिनि सैट वाला एक दिख्थे हैं वर्न टू- क्रीम थोर ठीन है ow ऐड़ेशन है कि वंण तू तो घट ॉनमत्री सा तो से वाकटो और वनत्रीकि एव तो ऐटिक वंटु कर रहा है वनटु है इसमें इसको बिलॉन कर रहा है इस रिलेशन में और टू-3 भी है तो 1-2 है और टू-3 है तो 1-3 भी और होना चाहिए 1-2 जब 2-3 तो 1-3 हए यहां पर ठीक है और देख लीजीए 1-3 और सब्सक्राइब अदिके 23 है और 34 तो टू-फॉर भी है तो इसका मतलब यह क्या हो जाएगा यह ट्रांजिटिव रिलेशन हो जाएगा तो यह ठीट से जो झेडी अपसके जो त्री मेट इंपोर्ट मेरीं इंप एश्रीयलेशन के वह आपने देखा पहला रिफ्लेक्सिव तेमेट्रिक और इभी रिलेशन चुकई मिकलत्व इस पर कोज्शन देखेंगे लेकिन उससे पहले एक रिलेशन और जाता है इतने इंप्मोर्टेंट तो नहीं है लेकिन आप इसको जाने एंटि-सिमे läng सी मेंट्रिक तरह ही होता है लेकिन उसका एंटी कोता है इसको अगर आपको समझना है तो सब्सक्राइब एक रिलेशन अगर है एक और वाई में वह एक्स ऐसा है कि एक्स जो है वह डिवाइड वाई ठीक है और वाई कि इस ऑल्सो या वाई ऑल्सो डिवाइड एक्स तो यह कब पॉसिबल है यह तभी पॉसिबल है जब एक्स इस इक्वाई होगा क्यों कि सपोस अगर एक्स डिवाइड कर रहा वाई को यानि तू डिवाइड कर रहा है फॉर को ठीक है तू डिवाइड कर रहा है फॉर को तो 2 को तो डिवाइट नहीं कर सकता यह कब हो सकता है जब 4 4 को डिवाइट करें तभी ना 4 4 को डिवाइट करें यह 4 इसको कर सकता है तो x is equal to y तो यह anti symmetric relation हो गया ठीक है तो तीनों relation हमने पढ़ा उस पहले कोशन दिख लेते हैं उसके बाद एक दो और रिलेशन से वह पढ़ेंगे तो चलिए कोशन पर चलते हैं तो उन तीनों relation पर कोशन में ने लिया अभी कि यह हम सीबसी बोर्ड में यह तू तो तो नाइट यह पिछले साली आया है यह क्या कह रहा है शो दैट दर रिलेशन आर सब्सक्राइब और हमीर काैया और रिलेशन कैसा है है सबसक्राइब करके , वह है रिफ्लक्सिव ? टाइट्रीटिव था पर सिम्मैट्रिक नहीं है थीक है चली देखतेहं है सब देखते हैं सबसे पहले यहीं करके के पहलेंगे तो रिफ्लक्सिव होने के लिए सबसे पहले आप को क्या होना चाहिए कि ए जो हो वह यह उसका जो num а कर सकते हैं यो हो फूद्म में हो वो उस Re-Mation में होना चाहिए में तो इसके हिसाब से देखते है इसके हिसा यह है कि यह जो है वह भी के इकवंपर भी है और उससे क्या है मैं छोटा है क्या कहने कहा मतलब क्योंकि यह रियल तो आप इसे देखें अगर ध्यान से कि यह 11 हो सकता है 12 हो सकता है ठीक है 22 भी हो सकता है 23 भी हो सकता है ध्यान से समझेगा इसको इसका मतलब ठीक है है 232 हो सकता है 24 भी हो सकता है वैंना तो जब आप को यह ऐसा सट मिल रहा है को ठीक है न ऐसा सट इसमें कि है उसका सेंटे के 243 हो रहा आ и पल्षारres three वहोरा के सब जो ओड़ाए साथ की बाकि सब एक बता है रिफ्लेक्सिव में वह मैटर नहीं करता लेकिन जो एलिमेंट पहला है उस पहर का वह सेकेंड वाला भी एलिमेंट वही सेम होना चाहिए तो आपको देख रहे हैं कि वह है और आगे भी इस तरह से रहेगा तो इसका मतलब क्या आए कि यह जो है आपका यह रिलेशन तो रिफ्लेक्सिव हो गया कि क्या हो गया हार इस अर्फ्लेक्सिव ए रिलेशन थीक है रिफ्लेक्सिव हो गया तो बारियाई सिमेट्री की कि सिमेट्रिक है है कि एक हैं की विलौंग कर रहा है तो आपका बी भी विovan को बिलौंग करना है यह करते हैं तो फिर मैं यहां पर आओंगा आपको यह जो वन वन तो है ठीक है रहा है वन टू भी हो सकता है लेकिन कभी भी टोव क्योंट सकता क्यों कि哎f जो है वो हमेश्चा जो 20 फे च्छोटा ओगा बढ़ा नहीं होगा लेकि한테 ओगा और सिमेट्रिक होने के लिए 2 available होना जरूरी है जो कि कभी नहीं हो सकता है ईह तो इसमें कभी हो नहीं होगा तो यह क्या होगा आडव नॉट आशन यह सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है रिफ्लेक्सिव स्मेट्रिक होगे अब ट्रांजिटीव की वार यह की ट्रांजिटीव भी देख लेते हैं है एभी अगर विलोंग कर रहा है और को तो आपका एसी जो है वो बिलॉंग करना चाहिए आर को यह ना चलिए इस पर करके देखते हैं कि यह ऐसा पॉसिबल है कि नहीं है कि देखते हैं एक्जामपल से सब्सक्राइब तो अगर थ्री फोर से बढ़ा और फॉर फाइव से बढ़ा है तो अगर थ्री जो है वो फाइव से बढ़ा होगा तो इसका मतलब क्या यह जो रिलेशन है वो ट्रांडीटिव समझ में आया कि निया इक्वल टू भी ले सकते हैं क्योंकि यह दोनों कंडिशन दी हुई है ठीक है यह तो दो कंडिशन हो सकती है ना यह तो इक्वल हो दोनों ले ले रहा हूं ताक आपको और क्लियर हो जाए अगर 345T है 5 briefly को लहां इस से भी इस प्रूफ होरी है और इससे बीपिन को सब्सक्राइब टोंप मतलब तREE है यह फॉर तो यह क्या हो जाएगा आर इस आ ट्रान जीटिव रिलेशन इस तरह के जो कोशन मैस के टॉपिक है इसमें बहुत ज्यादा कैलकुलेशन नहीं होता है आपको बस तिंग करना होगा सोचना होगा और सोच के आपको उसमें रिजल्ट देना होता है बाकी सब हमने जो पड़े ह इसमें बहुत सारी चीजह क्या होती है वर करना पढ़ता लिखना पढ़ता है ठीकैं और यह गली यहजा की जो आपका को सोच करर ड़ बताना होगा ठीक है आपको बहुत सब्सॉड़ बालो नहीं करने होते हैं तो आपने देका प्शले सल बोड़ में आया만 ऒ्म किटा ए में चलिए आगे बढ़ते में में कि आगे जो रिलेशन है वह एक्विवेलेंस रिलेशन है ऱहीं से तो यह ऑगा यह वह हम ऑग यह बहुत ऑफ सब्सक्राट कोई रिलेशन इक्वेलेंस वह तो तो नेक regard今日 the c3 इन्य उस सैटिसफ़ाई करेजा आथ तीनों रिलेशन्स होंगे ठीक है कौन-कौन से जो हमने पड़े हैं पहला पहला क्या था रिफ्लेक्सिव कि सेकेंड कि सेमेट्रिक और थार्ड वन ट्रांजिटिव यानि अगर हमें चेक करना है कि कोई भी रिलेशन एक्विवेलेंस है कि नहीं है तो हम चेक करेंगे सबसे पहले रिफ्लेक्सिव सेमेट्रिक दन ट्रांजिटिव अगर रिफ्लेक्सिव वह रिलेशन सेमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है देन the relation is equivalence ठीक है then and only then the relation will be equivalence तीनों relation होना जरूरी है अगर तीनों में से कोई भी एक relation कोई भी relation अगर symmetry नहीं हुआ reflexive or transitive है तो equivalence नहीं होगा जैसा कि हमने पिछले question में देखा था ठीक है चलिए इस पर भी एक question देखते है question solve करते हैं इसको समझने के लिए एक example ले रहा हूं हुआ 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 है ठीक है चलिए लेट आर कि बिया रिलेश्चन कि यह कैसा relation है कि सेट पर है on the set of all lines है ठीक है यह कैसे सेट पर रिलेशन है जिसमें सारी lines है इन प्लेन उस प्लेन पे जो सारी lines का एक सेट उस पर रिलेशन है ठीक है और वह defined कैसे है कि डिफाइंड वाई कि डिफाइंड वाई लवन लटू जो है वो रिलेशन को बिलॉंग कर रहा है दैट इस लाइन एल वन इस पैरलल टू लाइन लटू ठीक है तो अब हमें क्या करना है कि शो दैट कि शो दैट आर इस एन एक्विवेलेंस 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 और रिलेशन ठीक है कैसे शो करेंगे देखते हैं ब हमेड एक्विवेलेंस होने के लिए रेक्विवेलेंस देखना अपड़ेगा सःमेट्रिक जीए और ट्रांजिटिव देखना पड़ेगा तीन है तो È की वेलेंस हो न सबसेसे सबHo Council कि यह है ठीक है रिफ्लेक्षिफ के लिए क्या है जो पहला हो वही दूसरा हो और वह भीलॉंग करें अहर को ठीके ना मिए तो यह सेट है उसमें क्या है मिलाइनस हैं और वह लाइनस कैसी है फैलल राइनस चीच कै तो अगर आप देखिया एक लगाइन सपोज एलओन है एक लीट् लाइन खुद की भी पैर्लल होती है यह लाइन खुद की भी पैरलल होती है एल टू के लिए भी एल यह बात सिमेंट्री कि सिमेट्रिक के लिए क्या होगा अगर ल one l2 और को बिलॉंग कर रहा है यहांग ल one ल two पैरलल है तो क्या होगा लटू 11 भी हर को बिलॉंग करेगा यह सेम उसी तरीके साथ है कि अगर लटू के पैरलल है तो अब्व्यसली एल टू भी एल बन के पैरलल होगा तो यह से में ट्रिक भी हुआ नेक्स्ट वन ट्रांजिटिव कि ट्रांशेटिव के लिए अगर तीन लेए लकर 11 080 को बिलॉँ कर रहा है तो 11 एल 3 ओन फिन अफ्ल भी लिया तुझ यह मैंने एक प्लिया तक उसी से अगर 11 10 के दूभी के पारलाल तो अटोमेटिकली 11 ने जूभी और सब्सक्राइब होगा तो यह तो क्योंकि यह रिलेशन रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक एज वेल एज ट्रांजिटिव है इसलिए हम कह सकते हैं हैंस कि हैंस और इस एन एक्वी वैलेंस रिलेशन ठीक है कि यह समझाने के लिए मैंने कोशन ले लिया था चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में अगला जो हमारा जो टॉपिक है वह एक्वी वैलेंस क्लासिस टाइप सो खतम होंगे जो में टॉपिक था वह टाइप खतम होंगे ठीक है हमने पड़ा रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ट क्लासिस क्लास क्या हताँ घ्र तो इसको आप इस्तरीके से समझ यह अगर कोई रिलेशन एक्वीवैलेंस तो कोई इस स्बोटे आप यह जो और यह आपका आप अपने इसको प्रूफ कर लिया या देख लिया कि यह क्या है एक्विवेलेंस रिलेशन है ठीक है एक्विवेलेंस अगर रिलेशन हो गया है तो हम इस रिलेशन को क्लासेज में बाट सकते हैं ठीक है इसको हम क्या कर सकते हैं क्लासेज में डिवाइड कर सकते हैं पर जो क्लास होंगी जो हम इसको बाढ़र एंगे वो आपस में क्या होँगी सब्सक्राइब मतलब मालुम होना कि व्लेफ णे सब्सक्राइब कुछ नाई वाथ शाट हों में में boys की एक अलग class बना दे घरल की अलग class बना दे तो वह क्या होंगे वह दोनों classes आपस में कुछ common तो होगा निए इसमें सुर्फ boys और इसमें सुर्फ girls होगी ठीक है लेकिन इसको हम ने निकला कहां से स्कूल से ही अलग किया हुआ है इसी तरीके से रिलेशन्स में अगर हम क्लास बना दें ठीक है और वह क्लास की शर्थ यह कि वह आपस में डिस्जॉइंटर दोनों में कुछ कॉमन ना हो तो ऐसे क्लास को एक्विवेलेंस क्लास कहते हैं ठीक है मैं एक एक्जामपल लूँगा अब एक्जामपल से समझा रहा हूं उसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि अच्छा है अच्छा टॉपिक है और जायतार लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि एक्विवेलेंस क्लास क्या है बहुत ही आसानी से समझाओंगा चलिए एक एक्जामपल है सपोस्थ एक सेट है एक जिसमें तूडिवाइड्स है टूडिवाइड्स है ए माइनस भी ठीक है और यह रिलेशन जो है यह एक्विवेलेंस है क्या है एक्विवेलेंस प्रिटिछेंट है थी के अब कि अगर है कि अगर यह एक्विवेट्स रिलेशन है यूँ थिक तो क्या होगा हमारा रिंट्रिक्सीन सिमेट्रिक-ड ट्रॉटिटिव कि तव रिंट्रिक्स तभिना सबूहिए थे तक हिए ठीक है तो अब हमें इस relation को classes में बाटना है अब अगर आप देखिए a-b जो है वो two से divide हो रहा है इसका मतलब क्या हो गया इसमें कोई भी दो number लीजे जो two से divide हो ठीक है तो मैं आपको एक दिखाता हूं कोई और यहां वहां नमबर यहीं से 0 और 2 को ले लिए मैंने चीक है कि दीकते चीरो माइनस टू यह होगा टू से divide होगा फिर सेकेंड ले रहा हूं हे वण और थ्री यह होगा यह भी 2 से डिवाइड होगा 3-1 2 से डिवाइड हो धूष 8-1-2 इसलिए रवह वॉर है पहल सबकर नेक्स अबका कि 835 7 से अधिने टेवाइड और फिर 104 भी हो सकता है 7 1960 2 4 लिए 1 2 4 भी हो सकता है और तो नहीं होगा इसी तरीके से 13 है 16 होगा या 51 भी होगा ठीक है या माइनस में भी होगा तो यह देखिए इस तरह के जो सेट आएंगे जो इस रिलेशन को फॉलो करेगा और वह सेट बनेगा तो इसमें आप देखेंगे की एक तो है जिसमें सारे इवन है इसमें और भी कुछ तो नहीं है जो छूट रहा है जीरो टू टू फोर जीरो फोर हो गया ठीक है चलिए समझें इस पर ध्यान दीजिए तो एक तो ऐसे पेर हैं जो सारे क्या है है आपके ईवन है और दूसरा ऐसा है जो और हैं तो इसमें हम इसको दो क्लासस भाट सकते यह इसको एक्डों आए टकु तो एवन की क्लास में बटने तो इवन की जो आपको रहेगा relation उसमें से जो पार्ट निकाल रहा हूं मैं बार्ट अलग कर रहा हूं उसमें 0 plus minus 2 होगा है प्लस माइनस दोना हो सकता है और 0 plus minus 4 होगा ठीक है यह क्या हो गया आपका यह तो even का हो गया और एक क्लास ऐसी होगी odd वाली होगी जिसमें 1 तो होगया आपका वन हो गया प्लस माइनेस 3 और 1 प्लस माइनस 5 और भी हो सकती है लेकिन एक नॉर्ण है तो देखा आपने इसी क्लास को हमने दो class में divide कर दिया एक तो हो गई even और एक हो गई odd यह जो class है इसको class 0 बोलेंगे और इसको denote ऐसे करेंगे और यह जो है class odd वाली इसको class 1 का बोलेंगे मतलब क्या है इसका मतलब यह है class 0 जब बोल रहे है वो इसलिए बोल रहे है क्योंकि जो पहला element है तो क्या है जे और इसमें जो पहला element है तो यह जो relation था इसको हमनेfig this क्लास में बाढ़ दिया एक तो जीरो की क्लास में जो की इवन वाली क्लास है और एक जो क्लास है वह वन वाली क्लास है जो की और क्लास है ठीक है जीरो क्लास में पहला एलिमेंट जीरो है और दूसरा एलिमेंट इवन नमबर होता है और दूसरी जो और वाली क्लास है यानि व element हो गए जीरो टू फोर और इसमें हैं वन वाली क्लास में आपके कौन-कौन से element होगा वन त्री फाइव अब देखें यहां पर यानि आपका यह जो सेट था यह रिलेशन को जो यह सेट क्या कर रहा था सेडिसाई कर रहा था एक्विवैलेंस रिलेशन था इस सेट को यानि इस स्कूल को दो क्लास में बाढ़ दिया ठीक है ना इस तरीके से समझ सकते हैं यानि इस सेट को दो सेट में हमने इस सेट को जिसका relation जो है वो equivalence relation है उसमें उसको हमने दो में classes में बाढ़ दिया एक 0 की एक 1 की 0 वाली जो है वो even है और 1 वाली जो है वो odd है ठीक है तो I hope समझ में आ गया होगा को इस पर हम एक कोशन लेंगे तो आपको और समझ में कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है बस आप इन जनरल यहीं समझे कि कोई भी रिलेशन है तो हम दो classes में डिवाइड कर सकते हैं शर्त है कि वह एक दूसरे से डिस्जॉइंट हो ठीक है मतलब उन दोनों में कुछ भी common नहीं है नहीं है यह अलग है यह पूरा इवन है यह और तो इन कोई common नहीं कुछ भी common नहीं है ठीक है तो यह आपका equivalence class होता है कोशन में आपको जो इसी तरीके से पूछेगा कि अगर आप पहले आप इसको शो करिए कि यह relation जो है वह है कि नहीं है शो करने के बाद आपको यह दिखाना होगा कि इस में जो क्लास वन में कितने elements होंगे या कौन-कौन से होंगे ठीक है तो वह अभी कोशन देखकर और clear हो जाएगा कि यह क्लियर हो गया होगा जिसमें अधा परिशान होने की दूरत नहीं क्लास कोशन देखिए कैसा आता है कि देखिए एक बहुत ही important question मैंने लिया हुआ है जो कि बोर्ड में 10 में भी आया है 18 में भी आया है और 19 में भी आया है यानि काफी पूछा जा रहा है इस पैटन पे जो कोशन इस टाप के कोशन बोर्ड में बहुत आता पूछे जा रहे हैं क्योंकि इसमें क्या हो रहा है क जो सल्वस है टाइप सफ लेशन वह सब कवर हो रहा है इसमें इक्विवालीनस रिलेशं में आपका है इस Memphis सेっ Fuk ट्रांजीटिव कवर हो जा रहा है क्योंकि एक वदिश्टपलींस क्लास भी आ जा रहा है इसमें तो यह बहुत इंपोटन और इसको दृएन से देखें वहन कोशन ढूंडूंड के solve कीजिए ताकि इस तरह के कोशन जो की बार-बार पूछे जा रहे हैं आपका पूरी तरह से complete हो जाए देखिए एक relation है हमें क्या करना है कि यह जो relation है set एपर वह इस ऐसा है कि जो a b ऐसा है कि a-b का जो mod है वह multiple of four है ठीक है तो वह हमें अब करना कि एक्विवेलेंस और दूसरा जब हम यह शो कर लें इक्विवेलेंस रिलेशन है तो हम क्या करना है क्या क्लास ओफ वन निकालना या नी find a set of all elements related to one वही होता है न जैसे अभी हमने बताया था और इसी को क्या बोलते है ऐकुवेलंस क्लास बोलते है सेट और अलेमेंस एक्योणस क्लास ऑफन अंग तो चलिया शाल्व करते हैं पहले हैं पहलु से लास तो देखते हैं कि या को वैलेट है कि नहीं त्युक्राविंख सबसक्रबिए में है की का क। इसा है एक एकस devis is auto है और जीरो से ट्वल भी है और जीरो बीटोल्फ यह रिटो यह लिखी देता हूं पूरा 5678 910 11 12 यह सेट है अब यह रिलेशन ऐसा है कि ए माइनस बी जो हो multiple of four है यानि इन मेंसे कोई भी दो लीजिए उसको माइनस कीजिए इसका मॉड कीजिए वो multiple of four होगा ऐसा relation है तो उसके लिए सबसे पहले चेक करते है reflexive है की नहीं तो reflexive होने के लिए आप जानते हैं की ए ए जो होना चाहिए सेम सेम उस relation में बिलाउंग करना चाहिए ठीक है तो देखते हैं अगर हम सेम सेम ले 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 तो मॉड of a minus a क्या होगा इस ओना सेम सेम ले यहां पर तू से होगा और जीरो जो होता है वहर नंबर का अच्छा होना चाहिए ठीक है multiple of fours क्या होते है ज 나올 फॉर फॉर फैल्ष फिस्टीन ऐसा शुरू करते हैं लेकिन पहला बाला जो मझत बसी depर हो जीरो होता है क्योंकि इसमें 4 में 1 से मल्टिप्लाई है 4 में 2 से मल्टिप्लाई है 4 में 3 से मल्टिप्लाई है लेकिन 4 में 0 से भी तो मल्टिप्लाई होगा है थो हर नंबर का प्म आपको पता होगा हर नंबर में हर नमबर का जो इस कडिशन को Mario basketball प्रेशिG obedience को कोई कि यह multiple of four है तो पहली चीज़ तो हो गई कि यह जो है यह reflexive होगा ठीक है अब बारी आई symmetric के symmetric भी है कि नहीं वह देखते हैं अगर AB जो है वह आर को belong कर रहा तो B, A, R को belong करना चाहिए है न तो suppose A minus B जो है ठीक है यह 4 का multiple है यानि 4R ले ले रहा हूँ ठीक तो B minus A यह भी तो 4R होगा अगर यह mod नहीं होता तो minus 4R होता समझ रहे हैं यह अगर ऐसा होता तो यह 4R होता तो B minus A जो होता वह minus 4R होता लेकिन क्योंकि यहां पर R है तो दोनों का 4R होगा तो अगर A minus B कोई भी दो ले ले रहे हैं कोई भी दो ले सब्सक्राइब कोई भी दो ले सब्सक्राइब को और 6 अगर हम ले लें चलिए मैंने 2 और 6 को चूज किया है तो और 6 लें तो टू माइनस 6 माइनस 4 तो माइनस 4 का मोड 4 4 से मल्टीप का मल्टीपल है ठीक तो सिम्मेट्रिक होने के लिए 6 भी होना चाहिए कोई भी डाउट रहा करें आप कॉमेंट बॉक्स में पूछ लिया करिए आपका डाउट क्लियर कर दिया जाएगा ट्रांजिटिव ट्रांजिटिव होने के लिए अगर आर को बिलॉंग कर रहा है तो आप इस नोटेशन से भी समझ सकते हैं आपको अगर और समझना हो कैसे यहां से बहुत असानी से कन्फर्म होई जा रहा है चलिए अगर आर को कर रहा है बिलॉंग और बी सी अगर आर को कर रहा है बिलॉंग यह भी कर रहा है यह भी कर रहा है दोनों पेर तो एसी भी आर को बिलॉंग करेगा है यह ट्रांजिटिव के लिए होता है तो यह बी क्या होगा 4r प्लैस 4ोगा है तब ही का रहिए कर रहा है यह मैल्टिपल यह मैल्टिपल यह दोनों दोंदे लिया की नहीं यह कर रहा का मतलब यही कि वह कि v1 मैनस एता उब भी 4 उप का में प्लैस एक फोर ले लिए आ Meaning 4 अमंग -4 फोर सर्पोस यहां पर है तो यहां पर प्लेस दो एक्ड प्लेसuous तो कह रहाएं कि hij b b क्या कर रहा है सब्सक्राइश कर रहा है है यानी यह 4 आ रए यह 4 का मल्टिपल है यह भी 4 का मल्टिपल जब लेते हैं कि लिए लोका करे। में तो एसी जो है यानि ए माइनस सॉरी ए माइनस सी यह करेगा की नहीं करेगा तो अगर आप यहां पर ध्यान दें तो ए माइनस सी को हम लिख सकते हैं ए माइनस भी प्लस बी माइनस सी लिख सकते हैं इसमें क्या होगा बी भी कैंसल हो जाएगा तो ए माइनस भी आपका 4R है और यह 4R प्लस 4 है इन दोनों को add कर दें अगर तो यह हो जाएगा 8R प्लस 4 इन में से 4 common ले ले तो 2R प्लस 1 आ जाएगा तो यानि 4 बाहर है इसका मतलब क्या हुआ कि ACB जो है वो 4 का multiple है तो यह आपका ट्रांजिटिव भी हो गया तो क्योंकि यह reflexive है यह symmetric है और ट्रांजिटिव है तो यह जो हमें शो करना था कि जो रिलेशन है वो क्या हो गया equivalence relation हो गया ठीक प्रूफ हो गया यहां तक का तो काम हो गया अब क्या करना है find the set of all elements related to one यानि equivalence class 1 निकालना है यानि इस set से जो class बनेगी one की one की class मतलब यही हो गया कि जो भी pair बनेगा उसकी जो पहला element है one है one हो अगर तो वो class कहां तक जाएगी ठीक है कितनी उसमें कितने elements होंगे यही पूछ रहा है find the set of all elements उस से जो सेट बनेगा उसमें कितने elements होंगे one से related तो यह निकालने के लिए अगर आप देखें कि four का multiple होने के लिए ठीक है four का multiple होने के लिए one अगर हम रखें तो वन के साथ five होगा है ठीक है तब ही तो one minus five four होगा और five one भी हो सकता है ठीक है लेकिन वह उसको मैं नहीं लिक रहा हूं को इतना और one के साथ यहां पर नाइन हो गया टेन लेंगे तो nine 11 लेंगे तो 11-110 12-11 यह नहीं हो गया नहीं सिर्फ इतना ही होगा वन क्लास का अब समझ रहे हैं इसमें यहां पर five one भी लिख सकता था है ना लेकिन five one नहीं लिख रहा हूं क्यों क्यूंकि class आपकी one की class है और one की class मे पहला element जोना चाहिए वन होना चाहिए इसी तरीके से इसमें मैं two six भी लिख सकता था क्योंकि two minus six four होगा वो भी four का multiple होगा ठीक है लेकिन इसको भी मैं नहीं लिख सकता क्यों क्योंकि यह class one की और one के लिए पहला element one होगा तो यह भी नहीं लिखूंगा तो इस तरीके से द दूसरा five होगा और तीसरा nine होगा ठीक है वन मैंने इसलिए भी लिखा क्योंकि यह one one भी तो होगा इसमें one minus one zero हो भी तो four का multiple होता है तो इसमें आप one one भी लिख सकते हैं ठीक है तो इस हिसाप से जो क्लास वन में जो सेड़ बनेगा उसमें कौन-कौन से element होंगे one five nine होंगे clear I hope कि समझ में आया होगा और आपको वीडियो भी पसंद आई होगी अब आप आपके पास जो भी बुक है चाहें आपके पास NCRT की बुक हो या आपके पास RD शर्मा हो आप इस वीडियो को कर दीजिए I hope कि आपको आप सारी के साइस कर ले जाएंगे और कुछ भी आपको डाउट अगर हो तो आप मेरे comment box में पूछिएगा तो इस वीडियो को आपने देख लिया है अब मैं हर बार की तरह आपके लिए questions for you में कुछ questions लेके आया हूँ यह वीडियो देखिए और questions तो आपका यह जो रिलेशन है वह पूरा complete हो जाएगा ठीक है तो चलिए चलते हैं questions for you में सिर्फ दो कोशन है बाकिया exercise के लिए अपनी बुक को रिफर कीजिएगा दोनों questions जो है बोड का है इसलिए आप इसको जरूर लगाईएगा एक तो 2008 और दूसरा 2010 का तो पहला question जो है उसमें हमें चेक करना है कि यह जो relation है वह reflexive symmetric or transitive इन में से क्या है तीनों है कि कोई दो है या एक है यह क्या है यह इसमें चेक करना है और दूसरा जो है वह जो है आपका उसमें हमें equivalence relation है कि नहीं यह चिक कर रहा है तो वीडियो को pause कर लिजे तोनों question note कर लिजे और अपने answers को मेरे comment box में देना मत भूलिए ठीक है और मेरे चैनल connect with math को देखते रही है आज की वीडियो में इतना ही क्योंकि हमने relation पढ़ लिया है तो second जो class 12 का जो second जो chapter है वो function है तो next वीडि क्या क्या है वाइती है एक का दूलिए जा के डिपने आफ एक जा के दो तो वीडियो कि आखते वीडियो कि अरुड़ वीडियो के दौन के जिती है जितना ह।